Hello my beautiful people, welcome back to my channel life and living. तो गाइस आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ tambdi bhaji की रेसिपी। अभी ये जो सब्ज़ी है ना, उसको कोंकणी में tambdi bhaji बोलते हैं। तामड़ी मतलब लाल, भाजी तो आपको पता है सब्ज़ी। तो ये लाल सब्ज़ी है, अभी मुझे पता नहीं इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, बस कोंकणी में उसको tambdi bhaji बोलते हैं। तो गाइज़ ये मुझे सीधा मतलब ना फार्म से सीधा मेरे घर आई है, तो ये काफ़ी फ्रेश है और पत्तियाँ भी काफ़ी छोटी हैं। तो मैं आज इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। ये बहुत ही हेल्थी और बहुत ही आसानी से बनती है। सबसे पहले गाइज़ मैंने क्या किया, उसके जो रूट्स हैं ना, उसके जो जड़ें हैं, वो वाला भाग मैंने उसको काट दिया है। और क्या है, उस सारे पत्तों को ना, पत्ते तो ऑलमोस्ट क्या है कि उसमें अगर कीड़े वगैरह लगे हों तो मैं पत्तों को साफ़ करती हूँ, पर ये पत्ते छोटे भी थे और अच्छे भी थे, तो ज़्यादा पत्तों को ऐसे कीड़े वगैरह नहीं लगी थी। तो मैंने उसको अच्छे से मतलब वॉश किया है सारे सब्ज़ी को, उसके अंदर की मट्टी वगैरह निकाल चुकी हूँ और मैं उसको अभी ऐसी चॉप कर दूँगी। तो सब्ज़ी तो मैं चॉप कर चुकी हूँ और मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है, जिसमें मैंने बड़ा चम्मच टेबल स्पून ऑयल डाला है, तेल, और उसमें मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज डाल रही हूँ। मैं लंबे लंबा ही काटा है, आप चाहो तो बारीक काट सकते हो। इसको अच्छे से सॉर्ट करके गाइस उसमें मैं डालूँगी मिर्ची, दो तीखे वाले मिर्ची मैं डाल रही हूँ। और गाइस उसको अच्छे से सौते करने के बाद उसमें मैं डालूँगी मेरी सब्ज़ी। जो सब्ज़ी है ना गाइस, इस सब्ज़ी को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए मैं इसमें आधा कप जैसे पानी डाल रही हूँ और उसको मैं मीडियम फ्लेम पे ढक के पकाऊंगी, ठीक है, क्योंकि इस सब्ज़ी का ना पानी निकलता है, बहुत ज़्यादा पानी निकलता है। तो दोस्तों हमारी सब्ज़ी का जो पानी है वो छूट चुका है, आप देख सकती हो कैसे वो जब डाला था तो कितनी थी और अब कैसी हो गई है। तो गाइज़ अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी, स्वाद अनुसार मैं नमक डालूँगी और यहाँ पे दो बड़े चम्मच में कोकोनट, ग्रेटेड कोकोनट डाल रही हूँ, नारियल डाल रही हूँ और उसको अच्छे से मिक्स करके इसका पानी सूखने तक उसको ढक के मीडियम फ्लेम पे पकाऊंगी।
तो हमारी जो सब्ज़ी है वो रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हो ये कितनी स्वादिष्ट दिख रही है। यकीन मानिए काफ़ी टेस्टी भी होती है और ये काफ़ी हेल्थी भी होती है। आप इसे चा, चावल के साथ भी खा सकते हो, रोटियों के साथ भी खा सकते हो। ये एक काफ़ी हेल्थी ऑप्शन है। तो दोस्तों आप इसे डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मेरा छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में। Till then bye, take care and be safe. आनी सगल्या म्हाज्या गोंयकार भाव भयणांक कालसांतान देव बरें करूं।